एलोवेरा जेल में बस एक चम्मच आपको मिला देना है ये सफ़ेद चीज़। उसके बाद फिर money plant के जो पत्ते हैं उनमें बहुत ही सुंदर चमक आ जाएगी, पत्तों में एक अलग ही शाइन होगी, साथ ही साथ जो ग्रोथ होती है वो भी काफ़ी तेज़ हो जाएगी, बहुत बूशी हो जाएगा money plant. तो ये कौन सी खाद है, इसे कैसे plant को देना है, चलिए फिर वीडियो में बात करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love forgardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो money plant की ग्रोथ बहुत तेज़ी से आप देख सकते हैं मेरे plant की हो रही है। plant काफ़ी बूशी भी है और ब्रांचेस बहुत ज़्यादा निकली हुई हैं। जो सूखे पत्ते हैं समय समय पे उनको रिमूव करते रहिए, तो इससे मिट्टी में फंगस नहीं लगता है और जो plant की एक्स्ट्रा एनर्जी होती है वो भी वेस्ट नहीं होती है। money plant को डायरेक्ट सनलाइट में कभी नहीं रखना चाहिए। आप ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ पे उसे इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट मिले, तो वहाँ पे ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। जैसे कुछ मनी Plants आपने देखे होंगे एकदम ग्रीन पत्ते होते हैं और कुछ मनी Plants में वाइट और येलो कलर की एक धारी धारी सी बनी होती है। तो उसका क्या रीज़न है वो भी मैं आपको बताऊंगी कि वो क्यों ऐसा शेप ले लेता है, ऐसा कलर ले लेता है, पर देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। money plant के पत्ते में जो वाइट और येलोइश कलर जो आ जाता है, जैसे इस लीव्स में आप देख सकते हैं, तो ये इसलिए होता है जैसे अगर आपने plant को ऐसी जगह पे रखा है जहां इनडायरेक्ट सनलाइट plant के ऊपर आ रही है, तो फिर पत्तों में आपको इस तरीके से कलर देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप इसे घर के अंदर रखे हैं तो फिर आपको नॉर्मल ग्रीन लीव ही plant में देखने को मिलेगी, फिर ये कलर plant की लीव पे नहीं आएगा। चलिए अब इसकी चमक को बढ़ाने के लिए हम खाद बना लेते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहले मैंने लिया है ये है एलोवेरा की लीव। तो आप देख सकते हैं एलोवेरा का plant मेरा काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो इससे रिलेटेड वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी कि कैसे इसको बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करना चाहिए। तो अगर आपने नहीं देखी है तो मैं आई बटन पे लिंक लगा दूंगी, आप ज़रूर देखिएगा। बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो जाती है एलोवेरा plant की। अभी हमें इसकी लीव की ज़रूरत है, तो यहाँ पे देखिए मैंने एक लीव कट कर ली है। तो इससे हम एक स्प्रे तैयार करेंगे जिसे हम अपने plant पे स्प्रे करेंगे, और आप इसको चाहे तो मिट्टी में भी दे सकते हैं, मतलब आप दोनों तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल हमें यहाँ पे जेल की ज़रूरत है, तो हम लीव को कट कर लेंगे, ऊपर जो लीव का ग्रीन पोर्शन होता है उसे हटा देंगे और सिर्फ उसका जो जेल होता है उसी को हम लेंगे। ये जो स्प्रे मैं तैयार कर रही हूँ ये सिर्फ एक plant के लिए है, और आ, मतलब अगर आपका वो plant जितना बूशी, जितना घना और जितना बड़ा मेरा money plant है उसी हिसाब से अगर आपका भी है तो आपका एक plant बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा स्प्रे से। लेकिन अगर आपका छोटा है तो आप इसकी कम क्वांटिटी भी यूज़ कर सकते हैं। जितना जेल मैंने लिया है उससे कम लीजिएगा और फिर उसी हिसाब से, जैसे आगे मैं आपको बताऊंगी क्वांटिटी आप हर चीज़ की लेंगे तो आप छोटी मात्रा में भी इसे बना सकते हैं।
तो जो लीव मैंने कट की थी, मैंने उसकी सिर्फ आधी लीव ही ली है और मैंने उसके छिलके चारों तरफ से उतार के सिर्फ जेल का इस्तेमाल किया है। तो लीव को आपको हटा देना है, सिर्फ जेल को ही रखना है। हाँ, जैसे जब हम लीव हटाते हैं ना तो जेल के ऊपर छोटी छोटी सी लीव्स आके रह जाती हैं, तो आप उन्हें भी रिमूव कर लीजिएगा। बिल्कुल भी ग्रीन पोर्शन लीव का नहीं रहना चाहिए। एक से डेढ़ महीने में एलोवेरा के जो plant होते हैं उसमें आप एक से दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट और आधा चम्मच नीम खली दे देते हैं ना, तो वो बहुत ही अच्छा होता है। और अगर आपके plant को लिक्विड खाद देनी है तो इसी को आप पानी में भिगा के दो तीन दिन तक उसको छोड़ दीजिए और फिर उसे डाइल्यूट कर लीजिए। ये देखिए मेरा जेल जो हमें चाहिए था वो तैयार हो गया है। एलोवेरा जेल थोड़ा चिपचिपा टाइप का होता है, तो अगर आप इसे उंगलियों से टच करेंगे तो ये चिपकेगा उंगलियों में, तो कोई बात नहीं, क्योंकि ये हमारे plant के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता है और हमारी स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, तो इतना तो हम झेल ही सकते हैं। अब इसे तैयार कैसे करना है, तो पहले मैं इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कर दे रही हूँ और उसके बाद फिर अब हम इसको मिक्सर में थोड़ा सा पीस लेंगे। तो पीसने के लिए पहले मैंने जार ले लिया है और जार में मैंने ये जेल डाल दिया है। इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा ही पानी लेंगे, जैसे एक ढक्कन पानी ले लीजिए, जैसे पाँच से दस एम एल पानी बहुत होगा, और उसको हम जार में डाल देंगे और जार में डालने के बाद इसको पीस लेंगे। तो मतलब थोड़ी देर चलाइएगा तो जेली है, बहुत टाइम नहीं लगता है, आराम से पिस जाता है और पानी में बहुत अच्छे से घुल जाता है। तो ये देखिए ये पिस गया है इस समय और पिसने के बाद कुछ इस तरीके से है। ये देखिए लिक्विड टाइप का हो गया है। और हाँ चलिए अब इसको यूज़ कैसे करना है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो क्योंकि हम इसका एक स्प्रे बनाने वाले हैं तो इसको छानना बहुत ज़रूरी है। तो एक छन्नी की हेल्प से हम इसे छान लेंगे। छानने के बाद अब जो हमारे पास ये पानी बचेगा इसे हमें अपने plant के लिए यूज़ करना है। पर इसको यूज़ कैसे करना है ये जान लीजिएगा, ऐसे ही नहीं इस्तेमाल करना है। तो इसके लिए अब हम एक स्प्रे बॉटल लेंगे और स्प्रे बॉटल में मैंने यहाँ पे लगभग एक लीटर पानी पहले से ही डाल रखा है, नॉर्मल टैप का वाटर है। उसके बाद मैंने उसमें वो जो एलोवेरा का जेल हमने बनाया था, तैयार किया था, उसे ले लिया है। और उसके बाद अब यहाँ पे मैंने लगभग आधा चम्मच एप्सम सॉल्ट का इस्तेमाल किया है। एलोवेरा जेल में जो खूबियाँ होती हैं उसके साथ अगर आपने एप्सम सॉल्ट भी डाल दिया ना तो पत्तों में एक नई जान आ जाएगी, चमक बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो ग्रोथ होती है ना उसकी स्पीड भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगेगी। स्प्रे करना कैसे है, तो जब भी आप money plant पे ये स्प्रे करने जा रहे हों तो सबसे पहले एक दिन पहले ही money plant को अच्छे से धो लें, उसके पत्ते अच्छे से साफ़ कर लें और फिर पूरा दिन उसको अच्छे से ड्राई होने दें। जब सारी लीव्स धुल जाएंगी, उनके ऊपर की गंदगी साफ़ हो जाएगी, उसके बाद फिर हमें इस स्प्रे को money plant के ऊपर करना है।
इस स्प्रे को money plant के ऊपर करने टाइम पे आपको क्या ध्यान रखना है, दो सावधानियाँ बहुत ज़रूरी हैं। पहले तो पत्ते साफ़ होने चाहिए पहले से ही, नहीं तो आप स्प्रे करेंगे तो वो धूल गंदगी साफ़ हो जाएगी, money plant के पत्तों पे कोई असर नहीं होगा। दूसरी बात क्या है कि हमें बहुत तेज़ गर्मी में और बहुत तेज़ धूप निकली है तब ये स्प्रे नहीं करना है। आप सुबह सुबह कर सकते हैं, जैसे सुबह के टाइम छः बजे के आसपास आप स्प्रे कर दीजिए, क्योंकि ये इंडोर plant है तो धूप में तो रहेगा नहीं, तो अगर सात आठ नौ बजे तक भी ये अच्छे से सूख जाएगा। और नहीं तो फिर आप शाम को करिए पाँच बजे के आसपास, क्योंकि मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि पाँच बजे के आसपास करेंगे तो ये सात बजे तक सूख जाएगा। इंडोर Plants में ना शाम को बहुत पानी या स्प्रे वगैरह नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनको सूखने में टाइम लगता है और प्रॉपर अच्छे से नहीं सूखता। ज़्यादा देर तक अगर पानी टिक जाता है तो फिर पत्तों में फंगस लगते हैं, स्पॉट पड़ जाते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। money plant में मैंने आप लोगों से काफ़ी बार सुना है कि बहुत से लोगों के money plant में ब्लैक ब्लैक स्पॉट पड़ जाते हैं, वो पत्ते किनारे से बर्न होते हैं। तो उसका एक रीज़न हो सकता है, जैसे अगर हम ज़्यादा पानी देते हैं तो पत्ते ना गलना शुरू कर देते हैं, कम पानी देते हैं तो उनकी जो टिप होती है ना वो जैसे बर्न होना शुरू कर देती है। और अगर उसमें कोई इंसेक्ट लग गया है तो भी उसके पत्तों में बीच बीच में होल होता है। तो देखिए बहुत छोटी छोटी सावधानियां हैं, अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो ये सच बहुत ही ईजी, बहुत ही मतलब लो मेंटेनेंस plant है। तो आपको क्या रखना है ध्यान कि आपको पानी तभी देना है जब मिट्टी आपको प्रॉपर ड्राई दिखे। आपको बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं देना है, बहुत कम पानी भी नहीं देना है। हफ्ते से दस दिन में एक बार plant को अच्छे से नहला दें और सुबह ही नहला दें, ताकि दिन हो, पूरे दिन में शाम होते होते खूब अच्छे से सूख जाए। बहुत देर तक पानी टिकना नहीं चाहिए इंडोर Plants में, क्योंकि अगर ज़्यादा देर तक पानी टिकता है तो फिर फंगस की प्रॉब्लम आ सकती है। और अगर आपको कोई इंसेक्ट दिख रहा है तो फिर आप नीम ऑयल का स्प्रे कर दीजिए, नहीं तो नीम की पत्ती से बहुत ही ईजी मैंने इंसेक्टिसाइड बनाना आप लोगों को सिखाया था। अगर आपने नहीं देखा है तो उसका वीडियो भी मैं आई बटन पे लिंक लगा दूंगी, नहीं तो आप मेरे चैनल पे जाके भी देख सकते हैं। तो ये जो स्प्रे मैंने आपको बताया है ये आप महीने में एक बार स्प्रे कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसका जो पानी है इसे डाइल्यूट करके आप अपनी मिट्टी में भी दे सकते हैं money plant की, तो उससे ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। सारी डिटेल, सारी जानकारी बता दी है। इसके बाद भी कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट करिएगा। कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।